अंक आधारित शिक्षा में हमारा विश्वास नहीं है, सर्वांगीण विकास ये हमारा ध्येय है।
इतनी पूरी साल में पढ़ाई की, टीचर ने करवाई, फिर भी उतने मार्क्स नहीं आए।
ये सिर्फ एक ज़िंदगी का पड़ाव है, इसको ये मत सोचिए कि 95 आ गए तो ज़िंदगी का एंड हो गया। आप दूसरी चीज़ों में कैसी हैं, डांस में कैसी हैं, अदर एक्टिविटीज़ में कैसी हैं, स्पोर्ट्स में कैसी हैं?
नंबर ज़रूरी नहीं होते, बच्चे का मतलब कि एक्टिविटी, क्रिएटिविटी, उसके अंदर जो जुनून है वो करने का, वो देखना चाहिए बच्चे का। नंबर से किसी बच्चे को मूल्यांकन नहीं करना चाहिए, तो इसके लिए बच्चे को डीमोटिवेट नहीं करना चाहिए, हमेशा मोटिवेट करना चाहिए कि वो आगे बढ़े। जो टीचर कराते हैं ना वो ध्यान से करें, टीचर हमारे भले के लिए कहते हैं, कोई बुराई नहीं करना चाहते।
एक विद्यालय जो कह रहा है कि उसका हर बच्चा टॉपर है, एक विद्यालय जो मानता है कि ये अंक आधारित परीक्षा परिणाम उसके लिए कोई मायने नहीं रखते, उसके लिए मायने रखती है स्किल ओरिएंटेड एजुकेशन। फिलहाल मिनर्वा स्कूल kailram में हम मौजूद हैं और मेरे पीछे आप 10वीं और 12वीं के उन अभ्यर्थियों को देख सकते हैं जिनको विद्यालय मानता है कि ये उस विद्यालय की क्रीम है, टॉपर है, क्योंकि हर बच्चा उनके लिए मायने रखता है, ना कि ऊपर वाले एक या दो टॉपर। फिलहाल इस विद्यालय में हम मौजूद हैं और विद्यालय का मानना ये है कि आने वाले एक साल के अंदर, दो साल के अंदर जब बच्चा फील्ड पे होगा और वास्तव में जो जीवन में वो समस्याएं फेस करेगा, तो उस दौरान बच्चे को जो जो चीज़ें फेस करनी पड़ेगी उसके लिए हमारा बच्चा पहले से ही तैयार होगा। तो विद्यालय का जो इनिशिएटिव है वो भविष्य को ध्यान में रखते हुए है। फिलहाल विद्यालय का स्टाफ भी मेरे साथ तस्वीरों में आप देख सकते हैं जिस तरीके से मौजूद है और अपनी क्रीम को साथ में लेकर, क्योंकि हर बच्चे को फिलहाल सम्मान दिया गया है विद्यालय की ओर से, आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं। और आइए स्टाफ से बात करते हैं कि स्किल ओरिएंटेशन प्रोग्राम के जरिए वो किस तरीके की एजुकेशन बच्चों को प्रोवाइड करेगा। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
अजय जी, सबसे पहले तो आप सभी आप सभी kaithal bag news के जो दर्शक हैं उन सभी को मेरी राम राम और आपका धन्यवाद कि आप यहाँ आए और हमारे बच्चों के बारे में इतना सोचा आपने।
जी। जी। जी, पहले तो मैं यही जानना चाहता हूँ रामदिया जी कि आपके लिए ये क्यों मायने रखता है कि आपके लिए पूरा का पूरा विद्यालय का स्टाफ, हर बच्चा टॉपर है? टॉपर तो एक या दो ही होता है।
अजय जी, टॉपर का मतलब ये नहीं होता कि नंबर, हम नंबर आधारित पैटर्न है जो उसमें विश्वास नहीं रखते।
हम्म। हम्म।
हालांकि हमारा रिजल्ट बिल्कुल बेस्ट रहा है अगर नंबरों की भी हम बात करें, लेकिन हमारे लिए फिर भी कुछ ये मायने नहीं रखता, क्योंकि हम स्किल ओरिएंटेड एजुकेशन में विश्वास रखते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
हम वो शिक्षा देते हैं कि आज से आने वाले 10 साल बाद, 5 साल बाद किस चीज़ की ज़रूरत है बच्चे को, और उसी के ऊपर हम काम कर रहे हैं ताकि बच्चा जब भी फील्ड पर या काम पर जाए, किसी कंपनी में जाए तो उसको दिक्कत ना आए कोई भी।
हम्म। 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 हम्म।
ये महज सर्टिफिकेट के 98% है, ये 100% है, ये 95% है, वो हमारे लिए मायने नहीं रखता जी।
हम्म। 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 एक सर्वांगीण विकास की सोच का आप जिक्र कर रहे थे, क्या सोच है वो? और आप चाहते हैं कि जो दिहाड़ी मजदूरी करके हर आदमी जो अपना पैसा देता है, अपने बच्चे के लिए जो कंट्रीब्यूट करता है, उसको वो उसका हक, उसका लाभ उसको पूरा का पूरा मिले।
अजय जी, सर्वांगीण विकास का मतलब है कि शिक्षा के साथ साथ संस्कार भी, गेम भी, और भी जो चीज़ बाहर के कंपटीशन की हम बात कर रहे हैं उसकी वो सब कुछ। और दिहाड़ी की दार मजदूर का लड़का जो यहाँ पढ़ता है, हमारी सोच यही रहती है कि हम अंतिम से अंतिम बच्चे तक उसका लाभ दे सकें शिक्षा का। जैसे कल का एक उदाहरण है, एक दिहाड़ीदार आदमी का बच्चा यहाँ प्लस टू कक्षा में था, वो मिठाई का डब्बा लेकर यहाँ आया, तो उस बच्चे ने 75 मार्क हासिल किए थे। जो बच्चा पास होने की उम्मीद नहीं थी, यहाँ 75 मार्क नंबर लेता है और उसके पेरेंट्स आकर बड़ा एहसान मानते हैं, तो तब भी हमें लगता है कि हम कहीं ना कहीं कामयाब हैं जी। हम मात्र ये नहीं देखते कि 90 प्लस कितने हैं, हम उनको भी देखते हैं कि हमारे बच्चे किस लेवल पे थे और किस लेवल पे पहुंचे हैं। नीचे वाले बच्चे भी यहाँ अंतिम से अंतिम बच्चे की देखभाल है और हम उनको पूरा लाभ देते हैं।
इसके साथ साथ जिन जिन आयामों को पिछले दिनों विद्यालय ने छुआ है उसका आप जिक्र कर रहे थे कि सर्वांगीण विकास में तो ये ये चीज़ें वाकई में आती हैं।
तो अजय जी, वही मैं कह रहा हूँ, अंक आधारित पैटर्न हमारे लिए मायने नहीं रखता। हम वास्तविकता, ये तो टेंथ और प्लस टू का रिजल्ट है, इसके अलावा जो जब पूरे गांव से पहला बच्चा हिसार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में सेलेक्ट होता है मिनर्वा स्कूल का, कोई ट्यूशन मात्र नहीं उसने लगाया, सारी शिक्षा यहाँ से ली, सीधा बाईस सीट पूरे हरियाणा में और एक मात्र बच्चे का सिलेक्शन कैथल डिस्ट्रिक्ट से, तब हमें गर्व होता है कि हम वास्तव में स्किल ओरिएंटेड एजुकेशन दे रहे हैं। खेलो हरियाणा में हमारा बच्चा गया, स्टेट लेवल पर गुड़िया खेली नैन्सी अशोक की, और भी राष्ट्रीय शिक्षा समिति के टेस्ट होते हैं जो टॉप मेरिट में हमारे बच्चे आए हैं कई बार, तो हम उन रिजल्ट्स की बात करते हैं, ना कि मात्र मार्कशीट जो दिखाई जाती है। पिछले दो दिन से आप देख रहे होगे, सोशल मीडिया खोलोगे, बैनर बड़े बड़े, कोई देख रहा है ब्लॉक में बीसवीं पोजीशन है, कोई दसवीं नंबर गिनने शुरू कर देते हैं, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। आपने देखा होगा हमारे ऑफिशियल पेज पर हमने ज़्यादा सी नोटिफिकेशन नहीं डाली है, क्योंकि हमारे सारे ही बच्चे टॉपर हैं। अंतिम से अंतिम बच्चा जो तीस प्रतिशत का बच्चा था सेवेंटी फाइव पे पहुँचा है, हमारे लिए वो और ज़्यादा टॉपर है। तो हम इसमें विश्वास रखते हैं कि किसी के साथ धोखा ना हो, किसी ने पैसे दिए हैं तो उसकी संतुष्टि, हम उसमें विश्वास रखते हैं, ना कि मात्र चार बच्चों में जो टॉप दिखाए जाते हैं उनमें हमारा विश्वास नहीं है। हम ओवरऑल की बात करते हैं।
स्पोर्ट्स की जहाँ तक एक्टिविटियों की बात है, आपने बताया कि खेलो india के द्वारा भी स्कूल का जो प्राइज़ है वो भी आया है।
हाँ, अनिल सनोप गुलाब था वजीर नगर से ग्यारहवीं क्लास का छात्र था जो गुड़गांव गया था खेलने, उसका सर्टिफिकेट और ट्रॉफी मोमेंटो वहाँ से मिला है। नैन्सी अशोक की है, स्टेट लेवल पर गई है, उसके सर्टिफिकेट आए हैं। अब जब वो कॉलेज में एडमिशन लेगी आगे प्लस टू के बाद, तो उसको ग्रेस मार्क मिलेंगे पाँच नंबर उस सर्टिफिकेट के। हम उसमें विश्वास रखते हैं, ना कि हम ये कंपटीशन दो दो या चार स्कूल इकट्ठे करके कि उसकी ये पोजीशन है कि वो है कि वो हमारी सोच नहीं है। हम वास्तविकता में विश्वास रखते हैं और उसी के ऊपर हम काम कर रहे हैं।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। अमित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप भी यहाँ पे हिंदी की जो है वो शिक्षा दे रहे हैं।
धन्यवाद सर। हाँ सर, मैं यहाँ जो है मिनर्वा स्कूल में एज ए कोऑर्डिनेटर जो है वो काम कर रहा हूँ। मैं डॉक्टरेट जो है फिलोसफी से डॉक्टरेट की है मैंने और काफ़ी अच्छा लगा जो है कॉलेज में टीच किया, यूनिवर्सिटी में टीच किया, लेकिन यहाँ एक अलग ही तरह का जो है माहौल मिला है। बिल्कुल जैसा मैंने भविष्य में उम्मीद की थी कि ऐसा अगर एक कोई स्कूल हो, क्योंकि हम आसपास के क्षेत्रों में देखते हैं सारी जगह जो है मैंने देखा है, बस स्कूलों का एडमिशन की तरफ, पब्लिसिटी की तरफ और जो है एक व्यापारीकरण हो गया है। तो लेकिन यहाँ बिल्कुल अलग है। एक आप देख सकते हैं जो भी बच्चा यहाँ से शिक्षा ले रहा है हमारे विद्यालय से, हमने बिल्कुल ऐसा उसके लिए रखा है जिसकी जैसी आर्थिक स्थिति है, बिल्कुल मुफ्त में भी हम अगर कोई बच्चा हमें लगता है कि जो है इसकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है और शिक्षा ग्रहण करने में इसे कोई समस्या हो रही है जीवन में, तो अगर बच्चा पढ़ने का इच्छुक है तो पेरेंट्स यहाँ से आए। हम पहले ही बार बार ये बात बोलते हैं, हम जो है उसको शिक्षा देने के बिल्कुल पक्ष में हैं और दे रहे हैं।
ओवरऑल रिजल्ट के सिनेरियो में आप कैसे देखते हैं सर?
सर देखो, ओवरऑल रिज़ल्ट जो है वो बड़ा अच्छा रहा विद्यालय का, काफ़ी अच्छा रहा मैं तो कहूँगा। जैसा हमने उम्मीद की थी, हमारे अध्यापकों ने, हमारे विद्यालय प्रबंधन ने जैसा उम्मीद की थी, रिज़ल्ट हमारा बिल्कुल उम्मीद के अनुरूप ही रहा है। और रही बात ये जो प्रतिशत की है, तो प्रतिशत मेरे हिसाब से कोई मायने नहीं रखता अजय जी, क्योंकि प्रतिशत आपकी योग्यता को नहीं दिखाता है। कई बार ऐसा हो जाता है कि बच्चे का जो है लेवल काफ़ी अच्छा होता है और कई कारणों से परसेंटेज डाउन रहती है। अब मैं आपको एक उदाहरण देना चाहूँगा, अगर हम प्रतिशत की बात करें तो जो हरियाणा में जो टॉप बच्चा आया है और हमारे विद्यालय का जो बच्चा है, हरियाणा का जो टॉपर फर्स्ट बच्चा है, उससे हमारे विद्यालय के बच्चे के केवल 22 नंबर अंक हैं, जो हरियाणा में सबसे टॉप बच्चा है। तो हम परसेंटेज से तो ये कह सकते हैं। और डिस्ट्रिक्ट में अगर हम बात करें तो नौ ही नंबर का अंतर है, डिस्ट्रिक्ट फर्स्ट बच्चा है जो और हमारे विद्यालय का। और ओवरऑल अगर हम बात करें रिजल्ट की, तो जो आप ये बच्चे देख रहे हैं, मैक्सिमम जो है सीनियर क्लासेज में हम लड़कियों को ही एडमिशन देते हैं, तो लड़के हमारे सीनियर क्लासेज में हम एडमिशन नहीं देते। आप ये देख भी पा रहे होंगे, हमारी सभी जो है ये गुड़िया है और सभी जो है आजकल तो हर क्षेत्र में जो है गुड़ियों जो है लड़कियों ने उन्होंने अपना जो है परचम लहराया है सफलता का।
लड़कियां बिल्कुल।
और जो हमारा जो रिज़ल्ट रहा है इन सभी बच्चों का जो है 95 अबोव रहा है, लेकिन फिर भी पचानवे प्रतिशत अंकों को मैं ये नहीं कहूँगा कि पचानवे छियानवे प्रतिशत इन बच्चों ने अंक लिए हैं, वो हमारे लिए कोई मायने नहीं रखते। उसके साथ ही जो है हमारे बच्चे आप देखेंगे, इन्होंने जैसे आजकल क्रेज चला हुआ आइल्स पीटी का भी विद्यालय ने यहाँ से शुरुआत की है कोचिंग की, और बच्चों ने बिना ही किसी इंस्टीट्यूट में जाए, बिना तैयारी किए, पहली बार में हमने जब बच्चों के पेपर दिलवाए हैं, आप यहाँ गुड़िया से मिलोगे उनसे काफ़ी है, तो उन्होंने जो है सात साढ़े सात बैंड जो है वो लिए हैं और वो सिर्फ यहाँ से हम उनको जो है गाइड करते हैं इस चीज़ के लिए, यहीं तैयारी करवाते हैं। जिस भी बच्चे का जैसा इंटरेस्ट होता है सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हम वैसे ही उसको तैयारी करवा रहे हैं। और मार्क जो है वो बच्चों ने जो है बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा है मार्क है, क्योंकि बच्चों को रहता ही है नंबरों का, हाँ मार्क्स का रहता है थोड़ा सा, तो वो भी बच्चों ने जो है काफ़ी संतुष्ट हैं, क्योंकि सभी बच्चों के जो है हमारे विद्यालय में से काफ़ी मेरिटें हैं और लगभग सभी बच्चों के 90 वो तो सभी बच्चों के हैं, 90 प्रतिशत से, तो काफ़ी अच्छा सराहनीय जो है बच्चों की मेहनत रही है, अध्यापकों का सहयोग रहा है और विद्यालय प्रबंधन ने काफ़ी अच्छा सपोर्ट किया है हर चीज़ को।
बिल्कुल, चलो बहुत बहुत बधाई हो पूरे स्टाफ को। मगर इसी के साथ साथ सर का कहना यह है कि अंक आधारित शिक्षा में हमारा विश्वास नहीं है, सर्वांगीण विकास ये हमारा ध्येय है। और इसी के साथ साथ जिस भी बच्चे को उनकी उम्मीद के मुताबिक नंबर नहीं आए हैं तो वो मायूस न हो, क्योंकि ये अंक आपकी पूर्ण प्रतिभा का आकलन नहीं कर सकते और उम्र बहुत लंबी है, तो कोई गलत स्टेप ना उठाएं। फिलहाल बच्चों से बात करते हैं। गुड़िया, क्या नाम है आपका?
सलोनी।
सलोनी। सलोनी ने अभी टेंथ की परीक्षाएं दी थी, रिजल्ट से संतुष्ट हैं?
नहीं,
क्यों संतुष्ट नहीं है?
क्योंकि नंबर ज़्यादा कट रहे हैं, इतनी उम्मीद नहीं थी कि इतने कटेंगे, तो बहुत ज़्यादा।
अच्छा, कितने नंबर आए हैं आपके?
95%।
95% को भी आप कम बता रही हैं। ये तो नहीं लगता कि मेहनत कम की है या स्टाफ का योगदान कम रहा हो?
नहीं, मेहनत भी पूरी की थी और टीचरों ने भी बहुत साथ दिया।
अच्छा, अच्छा, हम्म,
पूरा साल टीचर ने बहुत मतलब कि टेस्ट में भी पार्टिसिपेट कराया, अलग अलग जगह पे भी लेके गए, तो हर एक चीज़ में अच्छी पार्टिसिपेशन थी, लेकिन अभी भी नंबर इतने कम आए कि।
हम्म, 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 हम्म। चलिए कोई बात नहीं, 95 भी बहुत होते हैं। ये सिर्फ एक ज़िंदगी का पड़ाव है, इसको ये मत सोचिए कि 95 आ गए तो ज़िंदगी का एंड हो गया। अभी और लंबी उम्र पड़ी है आपकी। हम्म, चलिए शुभकामनाएं आपको।
Yes sir, thank you sir.
आपका क्या नाम है गुड़िया?
राखी.
राखी के कितने मार्क्स हैं?
Eighty eighty four percent.
84%। संतुष्ट हैं?
No sir.
अच्छा, और आने चाहिए थे, चेंज करवाएं। <laughs> चलिए ये तो हो नहीं सकता, लेकिन ये बताइए आपकी पढ़ाई किस तरीके से करते थे आप, क्या उस पढ़ाई के मुताबिक आपका रिजल्ट रहा?
No sir.
अच्छा, थोड़ी और मेहनत करने की ज़रूरत थी, मानती हैं?
Yes sir.
अच्छा, चलिए आगे और बच्चों से बात करते हैं। आपका क्या नाम है?
Payal.
पायल, कितने मार्क्स हैं?
Ninety ninety four percent.
94। संतुष्ट हैं? अच्छा, संतुष्ट क्यों नहीं ये बताओ मुझे, निराश होने की इसमें कोई बात नहीं है, सिर्फ एक पड़ाव भरता जिंदगी का।
मतलब जितनी पूरी साल में पढ़ाई की, टीचर ने करवाई, फिर भी उतने मार्क्स नहीं आए।
अच्छा, चलिए कोई बात नहीं, आगे ज़िंदगी और पड़ी है आपकी, और मेहनत करोगे। अभी तो प्लस टू का भी देखनी है आपको, ग्यारहवीं भी देखनी है, उसके अकॉर्डिंग क्या बनना चाहती हैं आप?
प्रोफेसर।
प्रोफेसर बनना चाहिए। चलिए शुभकामनाएं आपको। गुड़िया, आपका क्या नाम है?
Muskan sir.
मुस्कान। मुस्कान, मैं नंबर नहीं पूछूंगा आपके, बताओ बनना क्या चाहते हैं आप?
Doctor sir.
डॉक्टर। तो डॉक्टर के मुताबिक अभी से आप चल पड़ी हैं, क्या विद्यालय में उस तरह का माहौल आपको मिल पा रहा है?
Yes sir. Yes sir, सब यस सर।
हम्म, सब कुछ। विद्यालय का कंट्रीब्यूशन कितना मानते हैं आप?
बहुत ज़्यादा सर।
बहुत ज़्यादा।
Yes sir.
कोई फेवरेट टीचर हो आपका यहाँ पे?
All favourites sir.
All favourite है।
Yes sir.
चलिए बधाई हो आपको। गुड़िया, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम मनीषा है।
मनीषा, कितने मार्क्स हैं?
नाइन्टी वन परसेंट।
संतुष्ट हैं?
नहीं सर।
<laughs> ये भी संतुष्ट नहीं है। ये सिर्फ नंबर भर है, ज़िंदगी और पड़ी है आपकी, मायूस होने की ज़रूरत नहीं है और मेहनत करिए, प्लस टू बाकी है। बनना क्या चाहती है मनीषा?
IAS officer.
IAS officer. चलिए बधाई हो आपको, आईएएस ऑफिसर भी इसी मिनर्वियन स्कूल से निकलेंगे। गुड़िया, आपका क्या नाम है?
Manjeet.
मंजीत, कितने मार्क्स हैं?
Ninety one percent.
संतुष्ट हैं? बोलो संतुष्ट तो बोल दो, किसी को तो संतुष्टि दिखा दो अपनी। हम्म?
नो सर, संतुष्ट नहीं है।
संतुष्ट नहीं है, और मेहनत की बाकी थी और मेहनत कर सकते थे आप। कोई नहीं, प्लस टू अभी बाकी है और मेहनत करिए, वहाँ पे परचम लहराइए अपना। बनना क्या चाहते हैं आप?
IPS officer.
आप ही आईपीएस ऑफिसर। चलिए उसी के अनुसार अभी से तैयारी करनी शुरू कर दीजिए। बाकी मिनर्वा का सपोर्ट तो आपके साथ है ही। गुड़िया, आपका क्या नाम है?
Nancy sir.
नैन्सी, कितने मार्क्स हैं?
Ninety four percent sir.
संतुष्ट होना चाहिए।
ठीक है ठीक है जी।
<laughs> संतुष्ट हो? ठीक है, मतलब मेहनत के मुताबिक हैं। थोड़ा और मेहनत अगर कहीं कमी रही है तो उन बच्चों को और बता दीजिए जो अभी टेंथ में होंगे।
बाकी मेहनत तो बहुत करी थी जी, उस हिसाब से कम आए जी नंबर और यस सर।
हम्म, अच्छा, कम आए हैं नंबर, और आने चाहिए थे। और बच्चों को कोई मैसेज देना चाहती हूँ आप?
मैसेज तो जी पढ़ाई कर लिया।
पढ़ाई करना। <laughs> चलिए बधाई हो बच्चे आपके। आपका क्या नाम है?
खुशी।
खुशी, आपको प्लस टू में दिए थे या टेंथ के?
टेंथ में सर।
टेंथ में कितने नंबर हैं?
यस सर. Eighty three point तिरासी पॉइंट दो परसेंट है सर।
83 पॉइंट। अच्छा, चलिए नंबर तो हो गए, लेकिन नंबर के साथ साथ ये और बात बताइए, आप दूसरी चीज़ों में कैसी हैं? डांस में कैसी हैं, अदर एक्टिविटीज़ में कैसी हैं, स्पोर्ट्स में कैसी हैं?
बढ़िया है सर और
बढ़िया है। तो मानते हैं कि ये सिर्फ एक अंक आपको पूर्ण पैमाना नहीं है जो आपको माप सके, आपका मूल्यांकन कर सके,
यस सर ये तो है सर।
हैं? और भी चीज़ें हैं जो आपकी ज़िंदगी को नापेंगे।
सर अभी तो दो साल और बाकी है सर, इलेवेंथ और ट्वेल्थ में भी देख ली सर, और क्या पता उसमें अच्छा रिजल्ट आ जाए सर।
अच्छा,
हाँ सर, इतनी तो उम्मीद है सर।
क्या बनना चाहती हैं?
डॉक्टर।
डॉक्टर। चलिए बधाई हो आपको।
Thank.
गुड़िया, आपका नाम?
मुस्कान है सर।
मुस्कान, कितने नंबर?
नाइन्टी।
90। संतुष्ट हैं?
हाँ सर।
<laughs> चलिए, संतुष्टि कहीं ना कहीं तो एक स्थान पर जाके आपको संतुष्टि दिखानी ही पड़ेगी, क्योंकि ये ज़िंदगी का पड़ाव है। ज़िंदगी लंबी है, प्लस टू भी आएगी, बीए भी आएगी, तमाम पढ़ाई का दौर भी है। लेकिन इसके अलावा ये बताइए, आप दूसरी चीज़ों में कैसी हैं?
अच्छे हैं सर।
आ, मतलब डांस में, अदर एक्टिविटीज़ में, स्पोर्ट्स में, या जो इंटर स्कूल के मुताबिक जो जो आपके कंपटीशन होते हैं उनमें कैसे हैं आप?
बढ़िया है सर।
उसके मुताबिक आपको स्कूल में प्रिपेयर करवाया जाता है?
Yes sir.
हम्म, बनना क्या चाहती हैं?
डॉक्टर.
डॉक्टर। बधाई हो। चलो बच्चे, आपका क्या नाम है?
Thank.
Tamanna sir.
तमन्ना, कितने मार्क्स हैं?
Eighty three.
83।
Yes yes sir.
प्लस टू में। अभी आप बनना क्या चाह रही हैं या कर क्या रही हैं?
पीटी कर रहे हैं सर.
पीटी कर रहे हैं, मतलब बाहर विदेश में जाकर अपना कैरियर बनाने की इच्छुक हैं आप।
Yes. Yes sir.
क्या लगता है आपको कि, अ, सिर्फ ये नंबर्स ही काफ़ी हैं या और भी चीज़ें इसमें इन्वॉल्वमेंट, या जब इवोल्यूशन करे बच्चे का, मूल्यांकन करे तो और चीज़ें भी देखनी चाहिए?
Yes sir, और चीज़ें भी नंबर ज़रूरी नहीं होते, बच्चे का मतलब कि एक्टिविटी, क्रिएटिविटी, उसके अंदर जो जुनून है वो करने का, वो देखना चाहिए बच्चे का।
हम्म,
नंबर से किसी बच्चे को मूल्यांकन नहीं करना चाहिए। क्या पता बच्चे का पढ़ाई में ध्यान हो और चीज़ एक्टिविटी में ज़्यादा ध्यान हो और कुछ करना चाहता हो, वो ज़रूरी नहीं कि पढ़ना ही चाहता है।
हम्म, हम्म,
तो इसके लिए बच्चे को डीमोटिवेट नहीं करना चाहिए, हमेशा मोटिवेट करना चाहिए कि वो आगे बढ़े, इसीलिए सर।
हम्म, सही बात है।
यस सर.
अभी जो दूसरे बच्चे होंगे प्लस टू में, उनके नाम कोई मैसेज आपका?
सर ये कहना चाहेंगे कि जो टीचर कराते हैं ना वो ध्यान से करें। टीचर हमारे भले के लिए कहते हैं, कोई बुराई नहीं करना चाहते और जो बच्चे करते हैं अपनी अपनी तरफ से अपनी पूरी मेहनत दें। हम यही कहना चाहेंगे पूरी मेहनत से करें और पूरी लगन से करें।
विद्यालय का कितना कंट्रीब्यूशन मानती है मिनर्विया को या mps को, क्या दस में से कितने नंबर देंगे आप?
दस में से bye bye sir, ten by ten out of ten.
Ten out of ten, मतलब पूरी मेहनत करी गई है आपके ऊपर।
Yes sir. Yes sir.
चलिए बधाई हो आपको बच्चे। तो मेरे साथ मिनर्वा स्कूल के बच्चे थे और अपने कंट्रीब्यूशन के बारे में बताया, अपनी अपब्रिंगिंग्स के बारे में, मगर इसके साथ साथ ये चीज़ भी जहन में डाली कि सिर्फ ये अंक आधारित जो परिणाम है ये हमें पूरे तरीके से मूल्यांकन नहीं कर सकते, और भी चीज़ें हैं जो मूल्यांकन के दायरे में आनी चाहिए। उनमें हेल्थ, स्पोर्ट्स और तमाम वो चीज़ें जो एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ में आती हैं, उन चीज़ों का भी आकलन हो कहीं ना कहीं, सिर्फ नंबर आधारित नहीं होते, तो किसी बच्चे को निराश होने की ज़रूरत नहीं है। तो विद्यालय ने साबित कर दिया है कि उनके टॉपर्स बच्चे यही हैं और हर बच्चा उनके लिए टॉपर्स है, चाहे उसके कम मार्क्स हैं या ज़्यादा मार्क्स हैं। फिलहाल मिनर्वा स्कूल के प्रांगण से ये तमाम तस्वीरें आप देख रहे थे। बहुत बहुत शुक्रिया।